एक ऐसी बूरी उरत की कहानी जो अपनी जिंदकी में बिल्कुल अकिले रहती है उसकी बेटी उसको 17 साल की उमर में छोड़ की चली जाती है फिर उसके बाद उपना पूरा जीवना के लिए बिताने लग जाती है फिर उसकी लाइफ बदलती है और उसकी लाइफ में एक बच्चा आता है जो उसकी बेटी का लड़क होता है चलिए स्टोरी पे आते हैं मुवी के स्टार्ट होते ही हमें उस पूरी उरत की बेटी को दिखाया जाता है जो अब 32 साल के हो चुकी होती है फिर हमें उसके बेटे को भी दिखाया जाता है जो साथ साल का होता है और उसका नाम होता है सांगू तब ही सांगू अपनी मा से पूछता है कि मा दादी हमा केसी है वो रहती है काम कर लेती है सब कुछ तब इसकी मा कुछ सोचती है, क्योंकि अब वह भी 15 साल पार अपने घर जा रही होती है, तो उन्हें भी नहीं पता होता कि वह किस हालत में होगी, तब ही हमें दिखाया जाता है कि बस में कुछ लोग मुर्गी के बच्ची के साथ खेल रहे होते हैं, तो उसे खुला छोड़ हैं, तो देखते हैं, कि उनकी बाप बहुत बुड़ी हो चुकी है, ना वो बोल सकती है, ना वो सही से सुन सकती है, तो उसी बात पर उनकी बेटी, उनसे मौफ़ी मंगने लग जाती है, और उनसे बोलती है, कि मेरा तलाक हो चुका है, और मेरे रपस कोई जोब था, मेरे वो भी बंद हो चुकी है, और मेरे पस कोई जोब नहीं है, तो मैं इसको नहीं पाउच जाती है, तो कुछ दिन के लिए आप इसको अपने पास रख लीजिए, जब रपको ठीक हो जाएगा, तो इसे मैं अपने साथ ले जाओंगी, आपको कोई तकलीफ तो नहीं होगी इस तो उसकी माँ कुछ समझ, सुन तो नहीं पाती है, पर वो समझ जाती है, फिर उसकी माँ उससे बोलती है, वोजे अभी जाना होगा, आप इसका ध्यान रख लेना, पर वो उसकी माँ बोलती है, तुम आज रप यहीं ही रुख जाओ, और यहीं पर आराम करने के बाद चले जाना, तब वो बोलती है, नहीं में नहीं रुख सकती, मुझे हमाँ कैसे भी पोष्टना होगा, और अपनी लिए नहीं जोब ढूनी होगी, ताकि मैं जल्दी से जल्दी सेट हो सकूँ, और फिर अपने बच्चे को वापत ले जा सकूँ, अगले ही पर उस शाहर की बस प जाती है, तो वह काफी लड़ाई करने लग जाता, और अपनी नानी को चिड़ाने भी लग जाता, और बोलता है, कि आप दो गुंगे और भेरियोंपर उसकी नानी इसको एक इशाहर करती है पेटी पेट पर वह कुछ नहीं समझ पाता, उसकी नानी इसको छोड़के फिर मोर्निंगं का मिलाता जाता है जहां परुग राट को कर सीन अपनी पीछ से रागी हो तो उसके नानी उसके लिए एक कोट लाती है, तो उस पोट के अंदर ही वह बात्रूम करता है, फिर उसके नानी उस पोट को दोती भी है, और हमें उसे काम करते हुए भी दिखाया जाता है, यो बड़ी बड़ी बाटे रेके पानी बर के लाती है, फिर हमें उना अकेले यहां कै और इसकी नानी उसे कुछ नहीं बोलती बस उसे तेकते रेती गभू पिनायर हमें डिकाया जाता है एक सबस्य की तुक्त की प्रता हों के शांगु साङज्ञाओ दफिने दा कोई फ Panther by teraz तो वो थकार के वापस घर पू wherever आ जातायए यानीं बार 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 सुई मेर उससे धाका ड़बाती है तो जब भी खेएन लगता है तो उससके नानी सुई मेर ढ़बाते रहेती है वो थिस चीजस से वो बहुत परिशाहन हो जाता है breakfast यानीं गेम खेल रहोता है, तो उसके सेल्स खतम हो जाते हैं, तो वो अपनी नानी से पैसे मांगने लग जाता है, तो उसकी नानी के पास इतने पैसे नहीं होते हैं, कि वो उसको सेल दिलवा सके, क्योंकि उन्होंने अपनी जिन्दगी पूरी गरीबी में बिताई होती है, तो उनक बीनिनिनर को धक्कर देखे के श़ला जाता है फिस्त बुर घरai जाता वो बहुत गुसा पेँकर कुलाता है व बहुत जाता है बारइञे को मुझस बहुत परेशान चे विखा चनुन करें में था तो उसी निकाल के चिपचाब से बांग जाता है , ओगाउमे दुकान डोनने कृनी का टो निकल जाता है , फिर पूषते पूषते एक दुकान पर पहुंचता है तो वो सेल देखने लग जाता है तो उसे अपने वीडियो गेम के लिए सेल नहीं मिलते है क्योंकि उसमें छोटी साइज वाले सेल डलते थे तो दुकान वाले के अपस होते नहीं है दुकान वाला उसे बताता है कर रास्ता नहीं मिल रहा होता है तभी रस्ते में उसे एक हाथ में मिलता है तो उसे अपने साइकल पर बिठाता है और उसे अपने गाउं ले जाने लग जाता है और अपने गाउं के पास ले जाके उसे छोड़ देता है तभी देखता है कि रस्ते में उसे उसके नानी दिख जाती है पर वो अपने नानी को इग्नोर करके वहीं खड़ा रहता है फिर उसके नानी उसको बुलाती है और अपने साथ चनने के लिए बोलती है तो वो पीछे पीछे अपने नानी के चननने लग जाता है और फिर बात में जब नानी कपड़े जुखा रही होती है जुखान क्पड़ों पिन लगता है प्रफनी नाने के कपड़ों पे पिन नहीं लेता है एक एक पिन लगा दिता है कि तोड़ी तेरपाद जब उसकी नानी आती है तब वह संब्होड़ और उसकी नानी कुछ नहीं समझ बाती फिर उपनी नानी से बोलता है कि मुझे चिकन खाना है तो उसकी नानी वहाँ से चली जाती जब नानी घर वापस आ रही होती तब बहुत चोट से परसात आने लग जाती वो पूरी की पूरी भीग जाती और उन्हें टंड भी लग रह वापस फ्राइज शिकन को चाव से खाने लग जाता है। खाते खाते उसकी निजर अपनी नानी पे जाती है तो उसकी नानी कहाँ पर ही होती है ठंड से और फिर अपनी नानी के पास जाकर देखता है तो उनको काफी तेज बुखा रहा गया होता है तब ही वो देखता है कि जब यह रात को आई थी तो यह बरसात में भीक गई थी त तो चम्मच को हटा कि वापस हेर पिन लगा देता है अब वो नानी के बारे में काफी सोचने लग जाता है फिर एक दिन वो जंगलों में जा रहा होता है तो खेट में उसे एक लड़की दिखाई देती जो घर कर खेल रही होती है तो उसे वो लड़की काफी पसंद आ चुकी होती है फिर सांगु और उसकी नानी कट्व बेशने के लिए शहर जा रहे होते हैं और सड़क पर जाके वो बस का वेट करने लग जाते हैं काफी देर पर इसका वेट करने के बाद भी बसवान नहीं आती तो वो पेदली शहर के लिए निकल जाते और वहां जाने के पाद वो कत्व बेचने लग जाते हैं और उसे थोड़े बहुत पैसे कमाने लग जाते हैं और सांगो अपनी दानी को कत्व बेचते वे देख रहा होता है कि वो बहुत मेहनत कर रही है सुमर में भी और अपने पेटपान लेके लिए वो क्या क्या करती है फिर एक नई शौप पे जाते हैं वो वहाँ पर जाके वो उसे नए शूझ दिलाती है फिर अच्छे से रेश्टोरियंट में ले जाती है उसे अच्छे अच्छे खाना गिलाती है और पैसे बचाने के लिए बस पानी पी रही होती है, वो सारे पैसे देने के पार, वो एक दुखान पर जाती है, जहां पर पैट्रीज होती है, वो सांगो को पता होता है, कि अब उनके पास पैसे नहीं है, तो उनके पास पैसे नहीं है, तो उनके चीद नहीं करता है, उनके घर जाने की बस ढोने लग जाते है, पर उन्हें बस नहीं मिल रही होती तब एक driver बोलता है कि आज हम जाएंगे तो वो जाके बस में बेड़ जाते हैं तो driver उन्हें पताता है कि आपके friend की तब एक बहुत खराब है आपके उनसे जाके मिल लेना चाहिए एक बार जाते जाते सांगों की नानी उससे पूछती कि तुम्हारे लिए कुछ लाना है क्या तो वो तब ही इसारा करता है एक बच्चा चोको बार खा रहा होता है उसकी नानी कुछ समस्ति तो है नहीं तो वो वह जाके उसकी पॉलितिन उठा लेती ताकि उन्हें पता हो कि उन्हें क्या लाना है और वो वहाँ से निकल जाती है अपनी फ्रेंड के घर पे और उसे जाके मिल जाती है उसे बोलती है कि तुम्हें एक और बार मैंसे मिल जाना पता नहीं अगली बार हम मैंसे कौन जिंदा रहे और कौन ना रहे और उने जाकि वो पॉलेथिन दिखाती है तो उसमें छे चोको बार पैक कर देती है उनके लिए तब वो पैसे देने लग जाती है तो पैसे लेने से मना कर देती है और वो भी मानती नहीं है उन्हें कद्दू देती है और वहां से निकल जाती है फिर वो वापस बस के पास पहुंच जाती है और तब वो सांगू को अपने पास बुलाती है और उसे सामान देने लग जाती है पर सांगू उसे लेने से मना कर देता है तो उसके नानी खिड़की के पास जाती है वो खिर्की को जोड़ जोड़ से बजाने लग जाती है और उसे वो सामान देने लग जाती है तब सांगू से लेने से मना कर देता है वो काफे जिद गरने लग जाती है तब भी सांगू सामान नहीं लेता और तब भी वहाँ पर बस चल जाती है और सामगू इससे सूचता रहता है कि नानी कैसे आएगी और वो परिशान होता है काफी वो घर जाने के पाद वो अकेला लेड जाता है और अपने नानी के बारे में सोच रहा होता है तब ही उसे अपनी नानी के बारे में सोचते है वह वापस सड़क पर आ जाता है, तब हमें दिखाया जाता है, कि उसकी नानी भी वहाँ पहुंच जाती है, वो पूरे रस्ते पैदल ही आई हुई होती है, और इस चीज़ से वो बहुत ठक चुकी होती है, यह देखने के बास सामगू को अपनी नानी पर बहुत तरसा जाता है, और वो सामन अपनी नानी से लेता है, और उनके आगे आगे चलने लग जाता है, और उसे याद आ जाता है, उसने बहुत बड़ी गलती करी, अपनी नानी को समन नहीं लेके, क्योंकि वो इत्ती बूड़ी हो गई है, फिर भी उत्ता काम करती है, उसे उनके साथ इसा न भागो भागो तो लड़का आगया के भागने लग जाता है तो पत्था से टकरा के वहाँ किर जाता है और फिर वह सांगु पीछे पलटके देखता है तो पीछे कोई गायी नहीं होती है और फिर सांगु पर काफी गुस्सा होने लग जाता है तब सांगु वहाँ से भाग ज लग जाती है। वह शरो शरो में काफी समझाता है इसकी नानी को उसके बार काटने लग जाती है। तब उसकी नानी को सामान पैक कर रही होती है। और दूसी तरफ वह अपना सिर चुपा रहा हुता है। ताकि उस लड़की से मिल पाए और उस कपड़े से उसकी नानी सामान पैक करती है तो वो सामान पैक करके कहीं पर जाने लग जाते हैं वो उसी आत्मी के पास जाते हैं जब इतली बार सांगू गुमा था तो उसे जो आत्मी छोड़ने आया था वो भी काफी बूड़ा हो कि हम दूसरों पर वोज हैं अब हमें मर जाना चाहिए हमारे लिए वही अच्छा होगा उसकी नानी उसे दिलासा देती है और तोफा भी देती है कि तुम टेंशन मतलो फिर हम इसके घर का सीन दिखाया जाता है जहां पर सांगु कुछ पैक कर रहा होता है उसकी नानी भी उस फिसलता है तो उसकी गाड़ी सिलिप हो जाती है और वहीं पर गिर जाता है और उसके काफी चोट लग जाती है जब वह वापस आ रहा होता है तो अब हैचानक उसके पीछे गाये पढ़ जाती है तो वहां पर एक लड़का आता है जिसकी उसना पहले परिशान किया था और इंतजार कर रही होती है उसकी नानी को देखने के बाद वो खाफी रोने लग जाता है उनके पास जाके खड़ा हो जाता है उसकी नानी उसके आसुपोस्ती है और उसे एक लेटर दिखाती है उसे देखने के बाद उसे पता चलता है कि दो दिन में उसकी मा आने वाली उसे ल कि इनके लिए कुछ नवुच्छ तो करना पड़ेगा फिर वो कुछ लेटर्स बनाने लग जाता है ताकि उसकी नानी की कभी भी तबिद खराब हो तो वो डारेक्ट लेटर भेज सके और अपनी नानी को शारे में समझाने भी लग जाता है वी तब हमें दिखाया जाता है कि अगले तिन उसकी मां उसे लेने के लिए आ जाती है तब ही उनकी मा बोलती है कि आपके लिए में अगली बार सर्दियों के कपड़े भी जूरात ढोगी और आपसे मिनने आती रहूँगी अब तब ही उसकी माँ बोलती है सांगू से कि बेटा तुम्हें अपनी नानी से कुछ बोलना है क्या तो वो पहाने मानने लग जाता और कुछ नहीं बोलता जाते जाते हैं अपनी नानी को लेटर देता है उसकी नानी काज पर ठक ठक कर रही होती है पर अपनी नानी को इग्नोर करता रहता है वो कोई जवाब नहीं देता वो इसा दिखाता है कि उसे अपनी नानी की कोई परवानी है पर जिससे बस निकलने लग जाती है उसका दिल पिगल जाता है और पीछे जाके वो अपने पेट का इशारा करने लग जाता है और आज तक में यह नहीं पता चला, यह पेट का इशारा होता क्या है, फिर उसकी नानी वहाँ से घर के लिए वापस निकल जाती, फिर उनके साथ क्या होता है, क्या की की स्टोरी है, इसके बारे में कुछ नहीं पताया गया, इसी के साथ यह मूवी भी खतम हो जाती है, दोस्तों अगर को स्टोरी अच्छी लगी हो तो प्लीज में सब्सक्राइब करो लाइक करो इस वीडियो को ठेंक्य दोस्तों